हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में पीटीईटी एग्ज़ाम के लिए हम लोग करेंगे मॉक टेस्ट, जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हिंदी के कुछ क्वेश्चन करेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन है, फुलेल में प्रत्यय कौन सा है? तो फुलेल में आपका कौन सा प्रत्यय होगा? एल प्रत्यय होगा। अगला है, त्रा वर्ण किन वर्णों के सहयोग से बनता है? तो ये बनता है ऑप्शन बी, ता प्लस रा। निम्न विकल्पों में किसी एक की वर्तनी शुद्ध है तो चयन करना है। तो कौन सा शब्द ऐसा है जिसकी वर्तनी शुद्ध है? तो ऑप्शन ए कुआं को आप ऐसे लिख सकते हैं, ना कि ऑप्शन बी, ना ऑप्शन सी और ना ही ऑप्शन डी की तरह। निम्नलिखित में से आज्ञावाचक वाक्य का चयन करना है। तो ऑप्शन सी, सर्वप्रथम पूजा करके काम में जुट जाओ, ये आपका कौन सा है? आज्ञावाचक वाक्य। अगला है, शिरोमणि का विलोम क्या होगा? तो शिरोमणि का विलोम हो जाएगा ऑप्शन सी, चरण धूलि। इनमें से कौन सा समूह वाचक संज्ञा है? तो ऑप्शन बी, भीड़। किस समास में अथवा पर चिन्ह का लोप होता है? तो ऑप्शन ए, अधिकरण तत्पुरुष। एक क्षण भी ना सोचो कि तुम नष्ट हो, तुम हो नष्ट, तुम अनस्वर हो, तुम्हारा भाग्य सुस्पष्ट, किस रस का उदाहरण है? तो ये है ऑप्शन बी, वीर रस। अगला है, अच्छी का पर्यायवाची क्या होता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा लोचन। सौ सयाने एक मत लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन बी, बाकी के तीन आपके सही हो जाएंगे। तो देख लेते हैं, ऑप्शन सी नहीं होगा, बाकी के तीन सही, जैसे कि कोलकाता, हुगली क्षेत्र, टीटागढ़, और छोटा नागपुर क्षेत्र ये हो जाएगा शिवकाशी, और अहमदाबाद बड़ौदा क्षेत्र ये हो जाएगा भरूच। कोल बांध परियोजना का निर्माण भारत में निम्नलिखित में से किस नदी पर हुआ है? तो ऑप्शन बी, सतलुज नदी। भारत की निम्न झीलों में से कौन सा आसाम में अवस्थित है? तो ऑप्शन डी, चपनाला झील। यदि ग्रह की कक्षा दीर्घवृत्त है तो वह बिंदु जिस पर सूर्य होता है क्या कहलाता है? तो ऑप्शन डी, वो कहलाता है फोकस।
निम्नलिखित में से कहाँ अंतर्राष्ट्रीय समुद्रीय संगठन का मुख्यालय स्थित है? Option A London. भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि सभी अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि की शिक्षण संस्थाओं की स्थापना व प्रशासन का अधिकार होगा? तो ऑप्शन सी अनुच्छेद तीस। राष्ट्रपति की मृत्यु होने या इस्तीफा देने पर राष्ट्रपति कार्यालय के कार्यभार का पालन उपराष्ट्रपति कब तक करेंगे? तो ऑप्शन सी अधिकतम छः महीने की अवधि तक। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उद्देश्य नहीं है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना। निम्नलिखित में से कौन एक नए राज्यों के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा, एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा। निम्न में से किस एक पुरा स्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो ऑप्शन बी मेहरगढ़। गौतम बुद्ध की मां किस वंश से संबंधित थी? तो कोलिया वंश। अगला है उस पाल शासक का नाम बताइए जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित किया। तो ऑप्शन ए धर्मपाल। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया था। तो ऑप्शन बी अशोक ने किया था। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने किया था? अशोक ने। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। तो ऑप्शन ए पतंजलि। किस मध्यकालीन भारतीय शासक ने पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था प्रारंभ की थी? तो ऑप्शन सी शेरशाह। मुगलों एवं मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? Option B Jahangir. निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था, गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदैव बना रहेगा? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी कराची अधिवेशन 1931। कार्डामम पहाड़ियाँ जिनकी सीमाओं पर स्थित हैं वे हैं। तो ऑप्शन सी केरल एवं तमिलनाडु।
निम्नलिखित में भारत का कौन सा क्षेत्र मृदा अपरदन या इरोजन से अत्यधिक प्रभावित है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी, चंबल घाटी। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान स्थित है तो ऑप्शन सी नागपुर में स्थित है। भारत की काली मिट्टी उत्पादन के लिए बहुत उपयुक्त होती है तो ऑप्शन ए कपास की फसल के लिए। निम्न में से कौन सा स्थान सबसे कम वर्षा प्राप्त करता है? तो ऑप्शन डी लेह। भारत में दो सर्वाधिक नगरीकृत राज्य हैं तो गोवा एवं मिजोरम। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें सर्वोच्च साक्षरता स्तर है? तो ऑप्शन ए मिजोरम। सौरमंडल में क्षुद्र ग्रह एस्ट्रॉयड जिसको कहते हैं, छोटे खगोलीय पिंड हैं जो निम्न ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं, वे हैं। तो ऑप्शन बी मंगल और बृहस्पति। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? ऑप्शन डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, इसका आशय है कि ऑप्शन सी इसे अपनी अवमानना करने वालों को दंडित करने की शक्ति है। नेक्स्ट है, हम न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था रखते हैं। ऑप्शन डी भारत और यूएसए दोनों में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक ले? तो ऑप्शन डी अनुच्छेद 111। एक्यूरीज शब्द संबंधित है ऑप्शन बी बीमा से। पूंजी बाजार से आशय है ऑप्शन ए शेयर मार्केट से, शेयर बाजार से। हरित क्रांति से भारत के कौन से राज्य सर्वाधिक लाभान्वित हुए? ऑप्शन सी पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश। रिजर्व बैंक के उस गवर्नर का नाम बताइए जो वित्त मंत्री भी हुए। तो option B C D Deshmukh. The Himalayan mountaineering institute निम्न स्थानों में स्थित है, वह है तो दार्जिलिंग।
भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य का समुद्र तट सबसे लंबा है? तो गुजरात। हिमालय के हिमनदों ग्लेशियर्स के पिघलने की गति सबसे अधिक है। इब्न बतूता भारत में किसके शासनकाल में आया? तो मोहम्मद बिन तुगलक। बैंक दर से अभिप्राय उस ब्याज दर से है जो बैंकों द्वारा ऋण लेने वालों से ली जाती है। अगला है, भारतीय अर्थव्यवस्था वर्णित की जा सकती है तो एक विकासशील अर्थव्यवस्था। हाल ही में प्रकाशित एक शोध पत्र में हिंद महासागर के समीप रहने वाले किस जीव के पृथ्वी पर पुनः लौटने की संभावना व्यक्त की गई है? तो सफ़ेद गले वाली रेल। अब साइंस के क्वेश्चन जिसमें पहला है, गैस, फ्लेम या ज्वाला के सबसे गर्म भाग को क्या कहते हैं? तो नॉन ल्यूमिनस जोन कहते हैं। प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है? तो ऑप्शन बी इलेक्ट्रिक एनर्जी, विद्युत ऊर्जा। प्रिज्म से गुजारने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? तो बैगनी। किस पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए अपेक्षित उद्भासन काल किस पर निर्भर करता है? तो पदार्थ की चमक। विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं तो अनुप्रस्थ तरंगें। विद्युत चुंबकीय विकिरण जिसका उपयोग एक प्रभावशाली निजर्मक के रूप में होता है वह है पराबैंगनी। निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो ध्वनि तरंगें। किसी विद्यालय के पास स्वसंचालित यातायात सिग्नल को लगाया जाना है, यह सिग्नल किस सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रकाश विद्युत प्रभाव। तांबा किसके द्वारा शुद्ध होता है? ऑप्शन सी, विद्युत अपघटन से। अगला है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। तो ऑप्शन ए ब्रोमीन। ब्रोमीन जो है ये तरल अवस्था में पाई जाने वाली क्या है? धातु। धातुओं के पृष्ठ पर एक उपयुक्त तरंग दैर्ध्य का प्रकाश पड़ने पर इलेक्ट्रॉनों के उत्प्रेषण की परिघटना को कहते हैं। तो ऑप्शन सी प्रकाश वैद्युत प्रभाव। निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? ऑप्शन सी पारा, एच जी। बेयर का अभिकर्मक क्या होता है? तो बेयर का अभिकर्मक होता है क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट, के एम एन ओ फोर।
रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं। ऑप्शन बी अस्थिर। एक नाभिकीय क्रिया के दौरान मुक्त ऊर्जा होती है। नाभिकीय ऊर्जा। औषधियों और उनके कार्य का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन सी औषधि प्रभाव विज्ञान। तंबाकू में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो निकोटीन। लौह की कमी से कौन सा रोग होता है? तो गाइटर। वह धातु कौन सी है जो विटामिन बी ट्वेल्व की एक घटक है? कोबाल्ट। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन है विटामिन ए। सीमेंट उद्योग में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग बड़ी मात्रा में किया जाता है? चूना पत्थर। रेडियोधर्मी डेटिंग एक प्रक्रिया है जिससे मापा जा सकता है। ऑप्शन ए चट्टानों की उम्र। मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने से होने वाला रोग है। Option D meningitis. निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? सही उत्तर का चयन नीचे कूट के से करना है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा पहला और दूसरा। मानव शरीर में उर्विका या फीमर सबसे लंबी अस्थि है। दूसरा है हैजा रोग जीवाणु के द्वारा होता है। हृदय कब आराम करता है? तो ऑप्शन सी दो धड़कनों के बीच। निम्नलिखित में से कौन लौह का सबसे अच्छा स्रोत है? पालक। गाड़ियों को चलाने के लिए हाइड्रोजन गैस सुविधाजनक रूप से ईंधन के रूप में प्रयोग लाई जा सकती है यदि वह कम ताप पर किसी पदार्थ द्वारा शोषित हो ताकि वह निर्वातक द्वारा उत्पन्न तापमान पर मुक्त हो सके। वह कौन सा पदार्थ है जो भारत में पाया जाता है? तो हाइड्राइट। रडार का प्रयोग मुख्य रूप से किया जाता है। तो ऑप्शन सी रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति और स्थिति ज्ञात करने के लिए। विश्व स्तर के प्रोग्राम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का संबंध है। तो देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा मानव जीनों और उनके अनुक्रमों की पहचान और मानचित्रण से। और आज का लास्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ अनुक्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है? तो ऑप्शन सी कार्बन मोनोऑक्साइड। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.